है गाइस चैनल सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाए ताकि आपको नई वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीज़े चैनल को सो आज की सीडियो में आपको यहाँ पर मैं लाइप प्रूफ के साथ लोन लेकर दिखाने वाला हूँ अपने बैंक अकाउंट के अंदर इस लोकडाउन में भी मेरे पास काफी कोमेंट्स आते हैं जिसके अंदर बोलने भाई लोन नहीं मिल रहा है तो गाइस मैं आपको यहा कर सकते हैं लोन अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना हूँ कैसे डॉक्मेंट्स अफ्लोड करने सब कुछ आगे बता दूंग वीडियो की बिल्कुल मत करना हो सके दिस लिए मेरे लाइक कर देना और अगर आप एक नहीं में वाने पहली बार यह वीडियो द आपको यहाँ पर लेकर दिखाने वालों अपने बैंक अगाउंट के अंदर लाइप प्रूफ के साथ लेकिन आपको अगर लौन लेना है तो यह एपलीकेशन डाउनलोड करने होगी तभी आपको लोन मिलेगा वरना नहीं मिलेगा इस बात का आपको धियान अकना है download करने के बाद open करना है personal loan में जाना यहाँ पर आपको company दिखाई देगी flash cash apply now पर click करना है apply now पर click करने के बाद guys आप यहाँ पर देख सकते हैं 30,000 पर से लेकर 10,000 पर तक कलोन आप यहाँ पर ले सकते हैं 61 दिन से लेकर 365 दिन तक के लिए आपको यहाँ पर loan मिल सकता है 0% से लेकर 29.45% तक का interest आपका यहाँ पर लग सकता है एक गंटे में आपका loan प्रोसेस हो जाता है जब आप first time loan के लिए apply करते हैं अगर मैं eligibility की बात करूँ तो guys आप Indian residence होने चाहिए और आपकी उमर कम से कम 18 साल होनी चाहिए proof of address में आपको यहाँ पर क्या देना है pen card address proof में आधार card यहाँ पर आपको देना होगा और एक selfie आपको यहाँ पर देनी होगी proof of identity में आपको यहाँ पर आधार card और pen card देना होगा income proof में आपको यहाँ पर latest bank statement और latest sell slip इन में से यहाँ पर कोई भी एक दे सकते हैं लेकिन यह optional है अगर आपकी पास है तो दे दीजिए वरना रहने दीजएगा bank account में आपको यहाँ पर bank account का number आपका नाम क्या है bank account में और by FSC code branch यह आपको यहाँ पर देना है अगर आपके पास यह सब कुछ है तो आपने क्या करना है डाउलोड अपर क्लिक करना है उसके बाद क्लिक करना है उसके प्लेस्टोर पर पड़ाने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई नहीं देने वाला है सबसे पहले आपको इसके अंदर registration करना होगा आपके mobile number से मैं आपको यहाँ पर यह 10,000 रुपे कलोन आपको उपर दिखाए दे रहा है यह आपको यहाँ पर apply करके दिखाने वाला हूँ लेकिन अगर आप यहाँ पर 10,000 रुपे कलोन लेना चाहता है उसके लिए आपको यहाँ पर अपनी profile complete करनी होगी और profile के अंदर आपको यहाँ पर total charge step complete करनी होगी जिसके अंदर आपको यहाँ पर personal certification complete करना होगा personal information आपको यहाँ पर दिने होगी company certification आपको यहाँ पर करना होगा ID verification आपको यहाँ पर करनी होगी personal certification में आपको यहाँ पर क्या करना है guys सबसे पहले आपने pen card की front and back photo upload करनी है pen card का number आपको यहाँ पर डालना है date of birth डालना है आपका first name, last name, आपका email address और face recognition आपको यहाँ पर करनी होगी personal certification complete करने के बात guys उसके बाद आपको यहाँ पर personal information complete फिल करनी होगी जिसके अंदर आपका dental, material status, father का नाम, mother का नाम, permanent state यह पूरी detail आपको सईसी फिल करनी है और आपने इसको submit कर देना है उसके बाद आपको यहाँ पर company verification करनी होगी company verification के अंदर आपको company का नाम, occupation, salary range, salary date, profession type सब कुछ आपने यहाँ पर सईसी फिल करना है और submit कर देना है उसके बाद आपको ID verification के अंदर आधार काड की front and backfort upload करनी है और bank statement आपको यहाँ पर upload करनी है बस आपको यहाँ पर यह करना होगा loan लेने के लिए जब आप यहाँ पर यह 4 step complete कर लेंगे उसके बाद आपने यहाँ पर loan चूज करना है कितना loan आप यहाँ पर लेना चाहते है starting में आपको यहाँ पर 3000 रुपे या फिर 6000 रुपे का loan है मिलने वाला है यहाँ पर आप दे सकते हैं 3000, 6000, 8000 और 10,000 रुपे का loan आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है 10,000 रुपे तक का loan लेने के बाद आपको 12,000, 15,000, 8,000 और 20,000 रुपे तक का loan आपको यहाँ पर मिल सकता है लेकिन मेरा भी यहाँ पर 20,000 रुपे तक की जो loan है यह 12,000 से 20,000 रुपे तक का loan मेरा भी यहाँ पर यह लोक है तो चली मैं आपको यहां पर दिखाते हूँ भी 10,000 पे का लोन इपलाई करके तो guys 10,000 पे का लोन पर क्लेने के लिए 10,000 पर क्लिक करना है और जैसे 10,000 पर क्लिक करते हैं तो guys आप यहां पर देख सकते हैं यह loon मुझे मिल रहा है 15 दिन और 35 दिन के लिए ठीक है अगर मैं 15 दिन की बात करूँ अगर आप यह लोन 15 दिन के लिए लेते हैं तो guys आपको यहाँ पर आपके bank account के अंदर 8820 रुपे मिलने वाले है इस पर आपको interest देना होगा 147 रुपे processing fees लेगी 800 रुपे convenience fees यहाँ पर लेगी 200 रुपे GST 180 और total tenner 15 दिन यानि 15 दिन के लिए आपको यहाँ पर लोन मिल रहा है 10147 का repayment आपको 15 दिन बाद करना होगा तो यहाँ पर आपको तक्रीबन 1000 रुपे एक्स्ट्रा देने होगे लेकिन अगर यह लोन मैं लू 35 दिन के लिए total tenner 35 दिन यानि 35 दिन के लिए मुझे यहाँ पर यह लोन मिल रहा है और भाई यह लोन अगर मैं लेता हूँ तो इसको 2 installment में दे सकता हूँ पहली installment जाएगी 20 दिन के बाद 5073 रुपे और उसके बाद जाएगी 15 दिन बाद यानि 35 दिन बाद 5073 रुपे तो total मुझे यहाँ पर यह लोन मिलेगा यह मिलेगा 10,000 मेरे bank account के अंदर और जो repayment मुझे करना है 10,147 रुपे यह नि कुल 147 रुपे 35 दिन में यहाँ पर यह मुझे ले रहे हैं तो guys चलिए अब मैं आपको यहाँ पर loan apply करगे दिखाता हूँ loan देने के लिए simply get your money now पर click करना होगा जैसे आप get your money now पर click करेंगे आपके पास एक OTP पर आएगी आपको यहाँ पर OTP डालनी है सबसे पहले आपने apply पर click करना है तो guys OTP मेरे पास आ चुकिए है OTP मैंने यहाँ पर डाल दिया है अब आपने जो उसको check box से इसको check करना है और आपने इसको confirm कर देना है confirm करने के बाद guys यहाँ पर आप देख सकते है congratulations आपका जो loan है यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं guys यह बोल रहे है congratulations आपका जो loan है यह under review जा चुका है आपके loan application यहाँ पर successfully submit हो चुकी है lockdown भी guys आपको यहाँ पर loan मिल रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं 10,147 रुपे का मुझे total repayment यहाँ पर करना है और मेरे पास message भी आच चुका है यहाँ पर आप message देख सकते हैं यह बोले भई आपका जो loan है यहाँ पर successfully submit हो चुका है और जैसी loan आपके bank account के अंदर आपको मिलेगा तो आपको notify कर दिये जाएगा आप देख सकते हैं guys lockdown है लेकिन फिर भी यहाँ पर loan मिल रहा है देख लिज़े आप यहाँ पर मैंने आपको life proof के साथ दिखाया loan apply कर गए अगर loan नहीं मिलता तो guys यहाँ पर loan apply बिल्कुल भी नहीं होता यहाँ पर आप देख सकते हैं your loan application is under review अगर loan यह नहीं देते तो application submit नहीं होती यह आपको पता है guys ठीक है तो guys अगर आपको यह वीडियो अच्छी लेगे नहीं इस वीडियो को like कर देना मेरे भाई क्योंकि आपको यहाँ लोग डाउन मिल रहा है अगर आप लेना चाहते हैं loan तो यहाँ से apply कर सकते हैं लेकिन अगर आप यहाँ पर loan लेना चाहते हैं तो आपको lay money application download करनी होगी क्योंकि अगर आप वहाँ से loan के लिए apply करेंगे तो यह आपको loan मिलेगा वरना नहीं मिलेगा ठीक है तो पहले lay money application download करनी है उसके बाद आपने यहाँ पर loan के लिए apply करना इस बात का आपको ध्यान